तो पीछे हमने अभी तक पड़ा है जैकोबिन रिज्म उस समय का जो दोर था तो वहाँ पे कुछ सुधार हुए अब स्लेव्स रखे जाते थे यहाँ पे तो स्लेव्स का काम क्या होता था जो लोग अपनी किसी वज़ां से काम नहीं कर पाते थे या पहुँच नहीं कर पाते थे किसी जगह तक तो वहाँ पर वो लोग दास रखते थे और उन दासों से काम करवाते थे खेतों के अंदर या और दूसरी जगां पर तो अब एक ऐसा टाइम आया कि revolution क्या था एक social reform के रूप में It is one of the most revolutionary social reform of the Jacobian regime It was the abolition of slavery in the French colonies Colonies क्या होती है जहां पर कुछ suppliers रहते हैं और वो कुछ commodities या कुछ ऐसी जरूरत की चीज़ें जो हैं वो हम तक पहुचाने का काम करते हैं The colonies in Caribbean, Martink, Gedlock and San Domingo were important supplier of commodities such as tobacco, indigo, sugar and coffee तो यह यह products यहां पर अविलेबल होते थे और यह लोगों तक पहुचाते हैं यहां पर जो suppliers हैं वो यह चीज़ें supply कर रहे हैं but the reluctance of Europeans to go and work in distance unfamiliar lands means a shortage of labor on the plantations तो कई बर यहां पर मजदूरों की कमी हो जाती है and this was met by a triangular slave trade between Europe, Africa and America तो यहां पर यूज किया जाते हैं इस तरहां के slaves यह slaves क्या हैं? यहां से दूसरी जगाँ पर ले जाये जाते हैं और उनसे वहां पर जो है काम कराया जाता है तो अब एक दास परथा की जो category है वो यहां पर चल रही है the slave trade begin in the 17th century तो एक व्यापार के रूप में ही शुरू हो गया अब merchants sailed from the ports of Bordax and Nantes to African coast where they bought slaves from local chief trades जहां से उनने अपनी जरूरत की अलग-अलग जगाँ पर ले जाया जाता था the slave trade begin in 17th century the slaves were packed tightly into ships for the three month long voyage across the Atlantic to the Caribbean there they were sold to plantation owners तो तीन महिने का लंबा सफर तए करने के बाद इने वहां ले जाकर के जो है खेतों के जो मालिक होते थे उनको सुप दिया जाता the exploitation of slave labor made it possible to meet the growing demand in European markets for sugar, coffee and indigo poured cities like Bordax and Nantes out there economic prosperity to the flourishing slave trade तो अब इसी दोरान इसका थोड़ा सा criticism भी होने लग गया criticize करना शुरू कर दिया लोगोंने अलोचना करनी शुरू कर दिया शुरू कर दिया तो नेशनल असेंबली के अंदर काफी सारी चर्चाएं भी हुई इस चीज के उपर कि इन लोगों को जो rights हैं जो अधिकार जो हैं उन चीजों के बारे में बढ़ाए जाने चाहिए उनको क्या मिलना चाहिए काफी सारी चर्चाएं भी हुई है तो एक समय ऐसा भी आया जब इन लोगों को जो है स्लेवरी से मुक्त कर दिया गया लेकिन जस्ट थोड़े ही समय के बाद स्लेवरी जो है फिर से री इंट्रोडूस्ट हो जुकिया चर्चाएं खतम हुई एबोलिश्ट हुआ हटाया कैस्ट को and then री इंट्रोडूस्ट स्लेवरी नेपोलियन री इंट्रोडूस्ट स्लेवरी plantation owners understood their freedom as including the right to enslave African negros in pursuit of their economic interest तो लास्ट में फाइनली 1848 के अंदर एक ऐसा टाइम भी आया है जब फ्रेंच कोलोनिस के अंदर से पूरी तरह से अबोलिश हो चुकिया Slavery was finally abolished in French colonies in 1848 Thank you